हेलो एवरीवन, चलिए आज हम अपने किचन से फ्री में कुछ चीज़ें ग्रो करते हैं। हमारे किचन से फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारी ऐसी चीज़ें निकलती रहती हैं जिन्हें हम ग्रो कर सकते हैं। जैसे कि ये देखिए आलू, आलू इस तरह से कुछ उगने लगते हैं तो बस इन्हें कट करके हमें इस तरह से पॉट में लगा देना है। और इन सभी चीज़ों को लगाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा स्पेस की भी ज़रूरत नहीं कि आपके पास बड़े-बड़े खेत हो तब आप इन सब चीज़ों को लगाएंगे। तो जिस तरह से मैं इस ग्रो बैग में इसे लगा रही हूँ, आप थोड़ी-थोड़ी मात्रा में सभी चीज़ों को अपने किचन गार्डन के रूप में यूज़ कर सकते हैं और इन सभी चीज़ों को लगा सकते हैं। तो बस किचन गार्डन में लगाने के लिए इस तरह से मैंने कुछ आलू थे जो कि इस तरह से उगने लगे थे, बस इन सभी आलूओं को मैंने कट कर लिया और कट करके अब मैं इसमें लगा दूंगी। फ्रेंड्स, मेरे पास आलू को ग्रो करने का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, बट मैं इसे फर्स्ट टाइम उगा के देख रही हूँ कि ये उगते हैं कि नहीं उगते। ऑफकोर्स उगते हैं क्योंकि मैंने कई वीडियोस देखे हैं जिनमें लोगों ने इस तरह से आलू को ग्रो किया है और ये बहुत ईजी तरीका है। I think कि ये भी उगेंगे ही। तो फिलहाल मैं इन सभी जितने भी आलू हैं इन सभी को मैंने कट कर लिया और कट करने के बाद आधा जो आलू था उसको तो मैंने बना लिया सब्जी और अब जो आलू बचे हैं बस मैं उन सभी को इस तरह से ग्रो कर दूंगी। तो सबसे पहले मैंने अपने किचन में से ग्रो किया है ये आलू। तो चलिए सभी जितने भी आलू हैं मेरे पास इन सभी को मैं इसमें ग्रो कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, सेकेंड नंबर पे है प्याज। प्याज जो इस तरह से हम जब उसे टोकरी में रखते हैं ना तो कुछ इस तरह से उसमें निकलने लगते हैं, ग्रीन ग्रीन उसकी लीव्स आने लगती हैं, तो ये ग्रो होने लगते हैं। तो बस आपको क्या करना है, ऊपर से इस तरह से प्याज को कट कर लेना है और इस तरह से इसको बस ये देखिए इसमें से मैं निकाल लेती हूँ, इसमें दो हैं तो इस तरह से हम इसको निकाल के और इसको लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, ये वाले जब हम प्याज को ग्रो करते हैं तो इसमें से प्याज नहीं निकलता है, इसमें सिर्फ जो उसकी पत्तियाँ होती हैं वो निकलती हैं। तो बस आप अगर पत्तियों के लिए प्याज को ग्रो करना चाहते हैं तो आप इस तरह से अपने घर में से ही प्याज से इसको ग्रो कर सकते हैं। तो किचन से अब मैं जो सेकेंड ग्रो कर रही हूँ वो है प्याज। बहुत ही ईजी है इसको भी ग्रो करना, छोटे से पॉट में भी आप इसे में लगा सकते हैं। मेरे पास ग्रो बैग साइड साइड में थोड़ा खाली है तो मैं इसमें लगा रही हूँ। आप चाहें तो आपके पास अगर पाँच पाँच इंच के भी पॉट है ना तो उसमें भी लगा दीजिए, उसमें भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो इस तरह से मैंने सभी प्याज को भी लगा दिया। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो मैं थ्री थर्ड जो नंबर पे ग्रो करने वाली हूँ वो है लहसुन। लहसुन की कलियाँ, ऑफकोर्स सबके घर में लहसुन आता ही रहता है, तो उसमें से बस आपको जो थोड़े से मोटे-मोटे और जो हेल्दी होते हैं ना लहसुन, उन वो लहसुन लेना है और उसमें से लहसुन की कलियों को सेलेक्ट कर लेना है बस, और जितने भी लहसुन है उन सभी को आपको ग्रो कर देना है। तो बस जो नीचे वाला पोर्शन होता है ना, जो चौड़ा वाला पोर्शन, उसको आपको नीचे रखना है और जो पतला वाला पोर्शन होता है उसे ऊपर की ओर रखना है और बस इस तरह से मिट्टी में इसको दबाते जाना है और आप देखेंगे एक हफ्ते के अंदर ही इसमें ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, जब हम लहसुन को बोते हैं तो इसमें नीचे जो है वो अच्छे से लहसुन की जो गांठ होती है वो बनती है और अगर आपने हेल्दी लहसुन यूज़ किया है तो बहुत अच्छी इसमें जो गांठ होगी वो बनेगी। तो इसको भी ग्रो करने के लिए आपको बहुत बड़े स्पेस की ज़रूरत नहीं है कि आपके पास खेत हो तभी आप यूज़ करेंगे। अगर आपको इंटरेस्ट है किचन गार्डनिंग करने में तो आप कम स्पेस में ही, पॉट में ही इस तरह से लहसुन को ग्रो कर सकते हो। तो मैं भी थोड़ी ही मात्रा में इस तरह से इसमें लहसुन जो मेरे पास पॉट बचे हुए हैं मैं इसमें ग्रो कर दूँगी और इसमें भी जो ग्रो बैग है इसमें भी मैं कुछ इस तरह से लगा देती हूँ। फ्रेंड्स नेक्स्ट मैं जो ग्रो कर रही हूँ ये है dragon fruit के सीड। फ्रेंड थोड़ा सा ब्लर आ रहा है, अभी थोड़ी देर में क्लीन हो जाएगा कि ये dragon fruit जो होता है जो हम घर में खाने के लिए लाते हैं उन्हीं को मैं ग्रो कर रही हूँ। मैंने यूट्यूब पे देखा है कि dragon fruit जो होते हैं वो इससे आसानी से जो उसके सीड्स होते हैं उनसे ग्रो हो जाते हैं, बट मेरे पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है इसे ग्रो करने का। मैं फर्स्ट टाइम इसके सीड्स को लगा रही हूँ और वैसे ही कैक्टस का जैसा प्लांट होता है ना उसी प्लांट में उगता है, तो मुझे लगता है कि ये जो सैंडी सॉइल होती है उसमें अच्छे से उग सकता है, बट मैं इसे नॉर्मली गार्डन सॉइल में लगा के देखती हूँ कि ये लगता है कि नहीं लगता है, बट मैं ट्राई करूँगी और देखते हैं इसका जो भी अपडेट होगा वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि ये नॉर्मल गार्डन सॉइल में लगता है कि नहीं लगता। फ्रेंड्स नेक्स्ट जो मैं ग्रो करने जा रही हूँ वो है पपीता के सीड्स। तो अगर आपके घर में हेल्दी कोई पपीता आता है तो अगर आपको पसंद है वो पपीता तो बस उसके सीड्स को निकाल लीजिए और उसके सीड्स को एक दो दिन के लिए थोड़ा सा छाया में सुखा लीजिए और उसके बाद आप उन सभी सीड्स को ग्रो कर सकते हैं। तो बस यही प्रोसेस मैंने भी किया था। अब मैं जहाँ एक किस तरह से होल्स बनाया है और उसमें मैं चार सीड्स डाल रही हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि सारे सीड्स जो हैं वो ग्रो हो जाए। तो बस इस तरह से मैं हाथों से स्पेस बनाऊंगी और स्पेस बनाने के बाद उसमें तीन चार सीड्स डाल देंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि इसमें पौधे निकलते हैं कि नहीं निकलते और इसका क्या अपडेट होगा। तो फ्रेंड्स इस तरह के सीड्स से मैंने कई बार प्लांट्स को ग्रो किया है तो आसानी से निकल जाता है। बस टेरेस गार्डन में भी मैं फर्स्ट टाइम टेरेस गार्डनिंग कर रही हूँ तो टेरेस पे भी मैं फर्स्ट टाइम लगा रही हूँ इसके सीड्स, देखेंगे कि निकलते हैं कि नहीं निकलते। तो फ्रेंड्स इस तरह से किचन के बहुत सारे ऐसे सीड्स होते हैं जिनको आप अपने घर में ग्रो कर सकते हैं। तो आज मैंने ये पांच सीड्स ग्रो किए, तो इसका जो भी अपडेट होगा वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। मेरा वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा।